कपड़े के जूते सुखाने की ये टिप्स ना आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और बहुत आसानी से आप इसे बना पाओगे और यूज़ कर पाओगे। Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं कौन सी टिप्स है जो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। फ्रेंड्स क्या करना है, जब भी आपको ये कपड़े वाले जूते आप जब भी धोते हो ना, इसे सुखाने के लिए ना आप ये वाला हैक जब ट्राई करोगे ना तो आप देखोगे आपका काम ना बहुत आसान हो जाएगा, आपके जूते ना बहुत जल्दी सूख जाएँगे। आपको करना क्या है, इस तरह का जो पॉलीथीन हमारे घर में होता है ना, इसमें आपको जूते को इस तरीके से हैंग कर देना है और किसी भी हैंगर में या तार पे आपको क्लॉथ पिन से लगा देना है। इससे क्या होगा, जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो नीचे झड़ जाएगा और आपका जूता है ना जल्दी से फ़ैन के नीचे भी सूख जाएगा। आई होप ये टिप्स आपके लिए यूज़फुल होगी। चलिए देखते हैं आज की दूसरी टिप्स कौन सी है। फ्रेंड्स आज की दूसरी टिप्स है हमारी पॉलीथीन को ही लेकर। फ्रेंड्स इस तरह की पॉलीथीन हमारे घरों में बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है, बट हम इसका यूज़ नहीं कर पाते हैं। तो वही आइडियाज़ आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिनमें से कुछ आइडियाज़ आपको पसंद आएंगे। आप कौन सा इस्तेमाल करते हैं कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये मैंने छोटी पॉलीथीन ले ली है, इसको मैंने बीच से कट कर लिया है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे इसको डबल करके ना छोटा सा राउंड में शेप कर लूँगी, कट कर लूँगी, ठीक है। अब आप सोचेंगे इसका हम क्या यूज़ करने वाले हैं। फ्रेंड्स इसका हम बहुत अच्छा यूज़ करने वाले हैं। फ्रेंड्स हम सभी जब भी जर्नी में जाते हैं या पिकनिक में जाते हैं या वेकेशंस में जाते हैं, हम पिकल्स ज़रूर लेकर जाते हैं, बट उन्हें हम जब रखते हैं तो देखते होंगे आपने वो लीक हो जाता है, ऑयल गिर जाता है और हमारा सारा चीज़ ख़राब हो जाता है। तो आज के बाद आप इस पॉलीथीन का इस तरीके से यूज़ करके देखना, आपका जो अचार है बिल्कुल भी गिरेगा नहीं। आपको पूरे बॉटल को अचार में बांधने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप ये इसको ऊपर से टॉप से लगा दोगे ना, बिल्कुल भी लीकेज नहीं होगा। दूसरा फ्रेंड्स, हम जब भी कहीं जाते हैं दवाई की बॉटल तो ज़रूर रखते हैं, बच्चे हों तो बिल्कुल मैंडेटरी होती है। तो उस सिचुएशन में भी आप इस तरीके से जब दवाई के बॉटल्स को पैक कर लोगे ना, तो आप देखोगे आपका जो दवाई है बिल्कुल भी नहीं गिरेगा। सिमिलरली फ्रेंड्स आपकी जो कुछ ऐसे क्रीम्स होते हैं या आपके हेयर ऑयल्स होते हैं, उन सबको भी ना आप इस पॉलीथीन की मदद से पैक कर सकते हो। बैग में कहीं भी आप रखो बिल्कुल भी लीक नहीं करेगा और बिल्कुल भी नहीं गिरेगा। आई होप आपको टिप्स पसंद आई होगी। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आज की अगली टिप्स। फ्रेंड्स आज की सारी जो टिप्स है ना वो बहुत अच्छी है, बहुत इंटरेस्टिंग है और सारी टिप्स जो है ना पॉलीथीन को ही लेकर है। इस तरह की पॉलीथीन फ्रेंड्स हम सबके घर में बल्क में होता है, क्योंकि ना इसमें सब्जियां लाते हैं, ग्रॉसरी लाते हैं या और भी कोई भी चीज़ होती है ना, इस पॉलीथीन में बहुत ज़्यादा मिलती है। तो मोस्टली हम इसका इस्तेमाल खाली सब्जी वगैरह रखने में करते हैं, बट इतने सारे इस्तेमाल में से कुछ इस्तेमाल आपको ज़्यादा पसंद आए हैं तो मुझे ज़रूर कमेंट्स करके बताना कि आपके लिए यूज़फुल है कि नहीं, ठीक है।
तो इस पॉलीथीन में हमको क्या करना है, देखिए मैंने लिया है और इसको फ्लैट करने के बाद नीचे से ना आपको इस तरीके से पतले पतले स्ट्रिप्स में कट कर लेना है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं एक बहुत अमेजिंग टूल जिससे ना आप अपने घर की बहुत अच्छे से सफाई कर सकते हो। जब आप देखोगे तो आपको समझ में अभी आ जाएगा, ठीक है। तो इसको कट करने के बाद ना हमको नीचे से इसको ऐसे कट करना है जिससे ये दो पोर्शंस में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करना है चलिए मैं आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो कहीं किसी पॉइंट पे पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक करके मुझे मोटिवेट करना ताकि मैं आपके लिए और अमेजिंग वीडियोस इसी तरीके से लेकर आ सकूँ। उसके बाद फ्रेंड्स, इस तरह का पतला चिमटा ही हमें लेना है। कोशिश करें कि ये पतला चिमटा ही ले, ये सभी के घरों में होता है, क्योंकि जब हम क्लीनिंग करें करेंगे ना तो ये चिमटा इतना पतला होता है कि ऐसी जगहों पे भी जा सकता है जहाँ पे आपका हाथ नहीं पहुँचेगा या कोई ब्रश नहीं पहुँच पाता है, ठीक है। उसके बाद आप रबर लगा लीजिए, धागे से बांध लीजिए, रस्सी से बांध लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, जिन एरिया में जो भी एरिया बहुत पतले स्पेस वाले होते हैं, जैसे कि आपके अलमीरा में कुछ पोर्शंस होते हैं या टेबल के नीचे कुछ ऐसी जगह होती है जहां आपका हाथ नहीं पहुंचता है, या फ्रिज के जो वायर्स होते हैं किनारे के, वहां पे आपके हाथ नहीं पहुंचते हैं, अच्छे से क्लीन नहीं होता है, तो ये टूल की मदद से ना आप बहुत अच्छे से क्लीन कर पाओगे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा एक टूल रेडी होता है। आप एक बार ज़रूर इस टूल को ट्राई करना, आपकी क्लीनिंग ना कोने-कोने की बहुत अच्छे से हो पाएगी। पूरे घर की सफाई आप ना बहुत आसानी से एक पॉलीथीन से आप कर पाओगे। इसके अलावा फ्रेंड्स, पॉलीथीन अब बहुत हेल्प करता है हमारी सफाई में। आगे मैं और आपके साथ बहुत सारी वीडियो शेयर करूँगी, तो प्लीज़ जो भी मेरे चैनल पर न्यू है ना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए कितनी मिट्टी मेरी अलमीरा में लगी हुई थी, बस इस टूल का इस्तेमाल करके मैं अंदर से बहुत अच्छे से सारी डर्ट को, सारी गंदगी को निकाल लूँगी और एकदम अच्छे से साफ़ हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपको ये टिप्स कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपके पास कोई और तरीका है, कोई और टिप्स है अच्छी, तो मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा, मैं ज़रूर इसे अपने चैनल पर बताऊँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से इस टूल की मदद से हमने बहुत अच्छे से देखिए क्लीनिंग कर ली है और मेरी जो अलमीरा है वो अच्छे से चमक गई है। तो आप इस टूल को ज़रूर ट्राई करना और मेरे साथ शेयर करना कि आपकी क्लीनिंग कैसी हुई है। तो इसी तरीके के छोटे छोटे टिप्स जो होते हैं फ्रेंड्स, वो हमारे काम को आसान बनाते हैं। जिन कामों को करने के लिए हमें घंटों लगते हैं ना, वो काम हमारा बहुत आसानी से हो जाता है। इसलिए हम इन टिप्स एंड ट्रिक्स का यूज़ करते हैं ताकि हम अपने किचन के कामों को बहुत अच्छे से स्मार्ट तरीके से कर सकें। अब चलिए देखते हैं फ्रेंड्स, हमारी अगली टिप्स कौन सी है जो कि बहुत ज़्यादा काम की है, आपके बहुत काम आने वाली है। फ्रेंड्स, आजकल क्या है ना, इंडक्शन हम सभी अपने घरों में यूज़ करते हैं और इंडक्शन में बहुत बार ऐसा होता है, नेचुरल है, हम जब भी कुकिंग करते हैं कुछ ना कुछ ज़रूर हमारे गैस पे हो या इंडक्शन है उस पर गिरता ही गिरता है।
तो ऊपर से फ्लैट सरफेस पे तो हम बहुत अच्छे से क्लीन कर लेते हैं, पर जो किनारा होता है, जो लाइनिंग्स होती है ना, इनको हम नहीं क्लीन कर पाते हैं। तो इनको क्लीन करने के लिए आज हम यूज़ करेंगे दवाई के पत्ते का। जी हाँ फ्रेंड्स, मेडिसिन के पत्ते का। आप सोचोगे मेडिसिन के पत्ते से कैसे हम साफ़ करेंगे, अभी आप देखते जाइए, आपको समझ में आ जाएगा। बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही काम की ये वीडियो है। अब ये पत्ता देखिए मैंने लिया है, इसकी मेडिसिन्स ख़त्म हो गई है, तो मैंने इसे फेंका नहीं है क्योंकि मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ किस तरीके से इससे आप क्लीनिंग कर सकते हो, ठीक है। अब ये जो दवाई का पत्ता होता है फ्रेंड्स, ये काफ़ी हार्ड होता है, देख सकते हो आप, है ना। और वैसे भी इसको, इससे मैंने बहुत सारी क्लीनिंग की टिप्स आपके साथ ऑलरेडी शेयर की हुई है, आप मेरे चैनल पे ज़रूर देख सकते हैं, बहुत अच्छी अच्छी टिप्स है। तो देखिए अब ये कोना कोना जहाँ की ब्रश भी नहीं कर सकता, हमारे हाथों से नहीं हो सकता, ये देखिए मेडिकल मेडिसिन का जो पत्ता है किस तरीके से गंदगी को निकाल रहा है, आप देख सकते हो। ये गंदगी जम जम के एकदम बहुत गंदी दिखने लगती है और इस तरीके से ना सफाई सिर्फ ये पत्ता बहुत अच्छे से कर लेता है, आप देख सकते हो। और करने में फ्रेंड्स बहुत मज़ा आता है। जिस तरीके से फ्रेंड्स इसे आपने क्लीन किया ना, उसी तरीके से गैस स्टोव का जो नॉब होता है ना, जिसे हम ऑन ऑफ करते हैं, वहाँ के किनारों को भी आप इस तरीके से क्लीन कर सकते हो। मैंने पहले वीडियो शेयर किया हुआ है, आप देख सकते हो कितने अच्छे से ये क्लीन हो रहा है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से ना आप अपनी क्लीनिंग कर सकते हो। जिन एरिया में आपका हाथ नहीं पहुंच रहा है या जो एरिया पतली होती है, उन जगहों के डर्ट को, उन जगहों की गंदगी को आप इस तरीके से बड़े आसानी से निकाल सकते हो। बच्चों को भी ये काम दोगे ना तो उन्हें भी बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा करने में। तो फ्रेंड्स ये टिप्स आपके लिए हेल्पफुल है कि नहीं कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आप इससे क्लीन करते हैं तो वो भी मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। तो इस तरीके से जो टिप्स होते हैं फ्रेंड्स बहुत अच्छे होते हैं, हमें पता भी होना चाहिए ताकि हम अपने काम को आसान कर सकें। फ्रेंड्स वीडियो को ज़रूर शेयर करिए ताकि सभी लोगों को ये टिप्स पता चल सके और वो इसका यूज़ कर सकें। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से मैं अपने पूरे इंडक्शन को, अपने गैस को मैं इस तरीके से क्लीन करती हूँ, जिससे कि बहुत अच्छे से मेरी सफाई हो जाती है। तो कैसी लगी फ्रेंड्स टिप्स कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ताकि और आपके एक सब्सक्रिप्शन से ना मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से सिर्फ एक खाली दवाई के पत्ते से, जिसे हम कबाड़ समझ के फेंक रहे थे, उससे मैंने अपने पूरे इंडक्शन की क्लीनिंग कर डाली। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आज की हमारी अगली टिप्स कौन सी है। अगली टिप्स भी हमारे लिए बहुत यूज़फुल है और वो हमारे काम को आसान बनाने में हमारी मदद करेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स क्या होता है, अक्सर जब भी हम ना जैम की बॉटल हो गई या फिर अचार की बॉटल्स हो गई लेकर आते हैं ना, तो इतना वैक्यूम पैक्ड होता है ना कि आप कितना भी ताकत लगा लो ना वो जल्दी खुलता ही नहीं है। तो इसे खोलने का ना मैं आज आपके साथ एक बहुत आसान टिप शेयर करूंगी, जिसे देखोगे तो आप कहोगे काश ये हमें पहले पता होता।